सबको नमस्कार जो सरकार ने विवस्था किये अरिंजमेंट्स किये उसको लेके भी लोग बहुत खुश हैं लगबग सौ स्कूलों के अंदर अभी हम लोगों ने ये विवस्था किये और इसको अब हम बढ़ा के तीन गुना करने जा रहे हैं आने वाले समय के अंदर लगबग पचास हजार पैंतालिस साल से कम उमर के लोगों को और लगबग पचास हजार पैंतालिस साल से जादा उमर के लोगों को तो मोटे मोटे तौर पे एक लाख इंजेक्शन दिल्ली में देली लग रहे हैं और बहुत सारे लोग दिल्ली के बाहर से आके फरीदाबाद से, सोनीपत से, गुरगाओं से, गाजियाबाद से, नौईडा से, आसपास के इलाकों से आके लगवा रहे हैं और उन्हें भी दिल्ली के अंदर की विवस्था बहुत पसंदा रही है लेकिन आज सबसे बड़ी अर्चन हमारे सामने है कि वैक्सिन की बहुत कमी है अगर हमें वैक्सिन की डोजेज, हमें अगर वैक्सिन परियाब्त मात्रा में मिल जाए जैसे मैंने बार-बार बोला है, हम तीन महीने के अंदर दिल्ली, पूरी दिल्ली को वैक्सिनेशन करना चाहते हैं, दिल्ली के लोग भी चाहते हैं, दिल्ली सरकार भी चाहते हैं, अगर हमें पूरी मात्रा के अंदर अगर हमें वैक्सिन मिल जाए, तो हम तीन महीने में पू करोड है बहुत ही मोटे मोटे तौर पे एक करोड लोग 18 से 45 साल के बीच के हैं 50 लाख लोग 18 साल से कम उम्र के हैं 50 लाख लोग 45 साल से जादा उम्र के हैं तो एक करोड 18 साल से उपर वाले लगबक डेड़ करोड लोग हो गए 50 लाख लोग 18 साल से कम उम्र के हैं और बाकी डेड़ करोड लोग 18 साल से जादा उम्र के हैं इन डेड़ करोड लोगों को 2 करोड वैक्सिन लगाने हैं तो 3 करोड वैक्सिन चाहिए तीन करोड में से अभी तक दिल्ली सरकार को टोटल मिलाके 40 लाख के करीब वैक्सिन मिलेँ तो 2 करोड 60000 वैक्सिन और चाहिए 3 महीने में 2 करोड 60000 वैक्सिन चाहिए लगबग मोटे मोटे तौर पे 80-85 लाख वैक्सिन पर मंत चाहिए अगले 3 महीने के लिए अगर इतने वैक्सिन हम लोगों को उपलग्द करा दिये जाएं तो दिली के हर वेक्ति को 3 महीने के अंदर वैक्सिन करवाया जा सकता है 85,000,000 वैक्षिन ऐर महीने लगाने के लिए डैली 3,000,000 वैक्षिन लगाने पढ़े घिंगे Right! आज हम यहां एक लाफ वैक्षिन और अलरीडी लगा रहे हैं इसको जैसा मैंने बताया इसको अ स्कूल करने जा रहे हैं हम लोग तो हम अपनी के पैसिटी तीन लाख वैक्सिन पर डे बड़े अराम से कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है अब जब कि हमने व्यवस्था शुरू कर लिए हमें पता है कि कैसे करनी है और अगले कुछ दिनों में करने जा रहे हैं तो तीन लाख वैक्सिन पर डे हम लगा सकते हैं दिल्ली सरकार लगा सकती है आज की डेट में भी एक लाख लगा रहे हैं अगर हमें समुचित 80-85 लाख वैक्सिन पर मन्त मिल जाएं तो हम तीन महिने के अंदर पूरी दिल्ली को वैक्सिनेशन कर सकता हैं यहां इससे भी थोड़ी ज्यादा ही जरूर्थ प पढ़ेगे लेकिन कम से कम इतनी जरूर तो हमें पढ़ेगी पढ़ेगी तो मेरे केंद्र सरकार से निवेदन है कि हमारे को उचित मात्रा में वैक्सिन उपलग्द करवाए जाएं पिछले कुछ दिनों से हम अख़बारों में भी पढ़ रहे हैं कि प्रधान मंत्री जी के प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाईजर ने चितावनी दिये वार्निंग दिये एक तरह से कि थर्ड वेव भी आ सकती है उसके उपर सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी चिंता जाहिर किया लोग भी बड़े चिंतित हैं कि पहली और दूसरी ये दूसरी वेव तो इतनी ज् वैक्सिनेशन कर लिया तो यही एक चीज है जो हमें तीसरी वेव से बचा सकती है यही एक ऐसा सुरक्षा चक्र है जो अपने को तीसरी वेव से बचा सकता है तो उस दिशा में आपकी सरकार दिली सरकार पूरे प्रयास कर रही है और हमें केंदर सरकार से जैसे केंदर सरका इसमें भी मदद करेगी हमें खास तोर से बच्चों की बड़ी चिंता है 18 साल से कम उम्र के बच्चों को अभी युवाओं को बच्चों को अभी ये वैक्सिन नहीं लग सकता मेरा सभी एक्सपर्ट से और केंद्र सरकार से अपील है कि उनके लिए भी जल्द से जल्द कोई वैक्सिन का इंतजाम किया जाए ताकि उनको भी वैक्सिन दी जा सके उनको भी वैक्सिन लगाई जा सके आज की डेट में हमारे पास पांच से छे दिन की वैक्सिन दिल्ली में बची है जो कि हम पूरी तेजी से लगा रहे हैं मैं उमीद करता हूं कि जल्द से जल्द उच